नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। हरियाणा में जब विधानसभा चुनाव में परिणाम सामने आए और congress पार्टी 37 सीटों पर, भारतीय जनता पार्टी 48 सीटों पर जीत हासिल करती हुई नजर आई। congress पार्टी हरियाणा को जीतने में नाकामयाब हो जाती है, भारतीय जनता पार्टी तीसरी बार सत्ता में बन जाती है। उस वक्त भूपेंद्र सिंह हुड्डा, जो हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री हैं, नेता प्रतिपक्ष की भूमिका भी अदा कर चुके हैं, उन पर आरोप लग चुके थे कि क्या भूपेंद्र सिंह हुड्डा भाजपा को जिताने की रणनीति बना रहे हैं, क्योंकि राज्यसभा के चुनाव में भी किसी भी कैंडिडेट को आगे ना करना और दूसरी तरफ ये कहना कि हमारे पास बहुमत है सरकार बनाने के लिए। विधानसभा चुनाव से पहले जब निर्दलीय विधायकों का समर्थन congress पार्टी को मिल गया था, 3 निर्दलीय विधायकों ने समर्थन दिया था, उस दौरान भूपेंद्र सिंह हुड्डा अपनी सरकार बनाने का दावा कर रहे थे, राष्ट्रपति शासन लागू करने की बात कर रहे थे, लेकिन राज्यसभा चुनाव में किसी भी उम्मीदवार को नहीं उतार रहे थे। तो अभय सिंह चौटाला के जरिए ये आरोप लगाया गया कि भारतीय जनता पार्टी की बी टीम बनकर काम कर रहे हैं और भूपेंद्र सिंह हुड्डा खुद चाहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी जीत जाए चुनाव। ये आरोप भूपेंद्र सिंह हुड्डा पर तो लगे, लेकिन कुछ तस्वीरें सामने आई हैं जो आपको विजुअल के माध्यम से स्क्रीन पर भी दिखाई दे रही होंगी। इसके बाद फिर से भूपेंद्र सिंह हुड्डा पर यही आरोप लगते हुए नजर आए। विधानसभा का सत्र था, 25 अक्टूबर थी, विधायकों ने शपथ ली, शपथ के बाद बहसबाजियां शुरू हुई पक्ष और विपक्ष के बीच में, और इस दौरान हमने वो तस्वीरें देखी जब nayabsinghsaini और भूपेंद्र सिंह हुड्डा आपस में धुर विरोधी के रूप में नजर आए, वार पलटवार देखा जा रहा था, दोनों ही पार्टियां अपनी पार्टियों के गुणगान गाती हुई नजर आ रही थी। लेकिन दूसरी तरफ हमने ये तस्वीरें भी देखी जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि हरियाणा के मुख्यमंत्री nayabsinghsaini, दूसरी तरफ हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा एक साथ नजर आ रहे हैं, सूप का आनंद लेते हुए दिखाई दे रहे हैं, सूप पी रहे हैं, एक साथ मौजूद हैं। और यही तस्वीरें अब हरियाणा में सियासी माहौल को गरमाती हुई नजर आ रही हैं कि आखिरकार भूपेंद्र सिंह हुड्डा बिल्कुल nayabsinghsaini के ठीक साइड में बैठकर उनके साथ सूप पीते हुए दिखाई दे रहे हैं, बातचीत भी हो रही है और इसके क्या मायने निकाले जा सकते हैं। इस पूरे मुद्दे को लेकर आपकी क्या राय, जो आरोप भूपेंद्र सिंह हुड्डा पर लगते हुए नजर आए, क्या वो सच है? क्या आपको भी लगता है कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने भारतीय जनता पार्टी को जिताने का काम किया है? क्या है आपकी राय इस पूरे मुद्दे को लेकर? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दें। देखते रहें SPN9news। धन्यवाद।